हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चाइनल डिफेंस अफेर्स पर और आज हम बात करेंगे चाइना के बारे में दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे कि चाइना का हमेशा से यही सपना रहा है कि वो सबसे पावर्फुल सूपर पावर बन जाए और बाकी सभी देशों को अपनी अंडर टेक ओवर कर ले ऐसा करने के लिए चाइना किसी भी तरीके को अपनाने के लिए तयार रहता है सिर्फ यही नहीं बलके चाइना की नेवी में ओल्रेडी वर्ल्ड का लाजिस्ट शिप काउंट है और चाइना रैपिडली नए वार्शिप्स बिल्ट करके अपनी मिलिटरी में एड़ आन कर रहा है ताकि चाइना की military expansion और ज्यादा wider हो पाए। इसी साल जून में चाइना ने अपना first domestically designed and built aircraft भी launch किया था और ऐसे ही लगबग 5 नए destroyers जल्दी Chinese military में introduce हो सकते हैं। चाइना का ये build-up इसलिए आ रहा है क्योंकि बीजिंग अपने neighboring regions में अपना एक broader influence exert करना चाहता है। ताइवान जो के एक self-governing island है चाइना उसके आसपास भी military activities increase कर रहा है। और South China Sea में अपने territorial claims को और strong करने के लिए चाइना artificial island भी build करना चाह रहा है। चाइना की इसी कोशिश को US और US की allies ने challenge भी किया है। अगर हम चाइना की civilian ship की capabilities की बात करें तो चाइना की civilian ship सिर्फ raw number of ships ही increase नहीं करती बलकि ऐसे task भी perform कर सकते हैं जिने करना military के लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है। एक्जामपल के तोर पर Asia Maritime Transparency Initiative Center for Strategic and International Studies के डिरेक्टर ग्रिगोरी पोलिंग ने बताया कि चाइना की साउथ सी के स्प्राटली आइलेंड पर जो fishing के commercial trollers हैं चाइना उन सभी को जितना बहुत fishing से कमा सकते हैं उससे ज्यादा ही pay करती है। ऐसा करके इन डिटर्न चाइना उन सभी trollers से चाइना के बीजिंग पर disputed island के बनने के claim को support करने के लिए कहती है। इसी के साथ ग्रिगोरी पोलिंग ने ये भी बताया कि किसी conflict के event में चाइना के civilian vessels के use की वज़े से rules of engagement कॉप्लिकेट हो जाएंगे। अपनी बात को continue करते हुए पोलिंग ने कहा कि हर एक Chinese fishing boat को कोई nation एक armed combat की तरह treat नहीं करना चाहेगा पर कुद Chinese fishing boats well armed combatants जरूर होंगी। रिजवान रहमत जोकी Singapore-based defense intelligence company James के एक analyst है। उन्होंने कहा कि उने areas में जहाँ चाइना की navy बिना किसी response को प्रवोग करके operate करने में unable होगी वहाँ चाइना military related task के लिए अपना civilian research vessels deploy कर देगा। दोस्तो इस बारे में आपकी राय हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए और ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को like, share और subscribe करना मत भूलिए।